हेलो फ्रेंड्स, इस कड़कती ठंड में आप सबका आपके अपने चैनल दिव्यांगम पर आपकी दोस्त कहानीकार सुधा सिंह स्वागत करती है। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक नई कहानी लेकर हाजिर हूँ जिसकी लेखिका है नमिता अनुराग मैम और उनकी ये कहानी है अंधे बहरे बन जाएं। जी हाँ, अंधे बहरे बन जाएं। और ये कहानी हम सबसे रिलेटेड है, कहीं ना कहीं आ, हम सबसे ये कहानी रिलेट कर रही है। तो अगर आप लोगों को ये कहानी पसंद आती है तो please like comment and share कीजिएगा। और हाँ, आपको अगर लगता है कि आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं कहानी शुरू करती हूँ कि शहर में ट्रांसफ़र से आए हुए पंद्रह दिन ही हुए थे। अभी किसी से ज़्यादा जान पहचान भी नहीं हो पाई थी, क्योंकि मैं तो अभी घर के कामों में से ही फुर्सत नहीं पा रही थी। कई दिनों से कुछ छोटी मोटी मोटी चीज़ें लानी थी शहर से, पर किसी न किसी कारणवश बाज़ार जाना मेरा टल ही जा रहा था। पर अब आज अम्मा जी के पैर की दर्द की दवा का अंतिम डोज मेरे पास बचा हुआ था और जाना ज़रूरी भी था। ड्राइवर को इनको ऑफिस पहुंचाकर वापस आने को बोल दिया था मैंने, और मैं बाज़ार के लिए निकल पड़ी थी। अपनी लिस्ट हाथ में थामे जल्दी जल्दी ही सारे काम निपटा निपटा रही थी। और भीड़ तो इस समय थोड़ा कम थी, इसलिए शायद, वरना कभी कभी दुकानों पर तो इतनी भीड़ हो जाती है कि एक दुकान से दूसरे दुकान पर भागते भागते काफ़ी समय लग जाता है। मैं खड़ी अपनी लिस्ट देख रही थी कि क्या खरीदना बचा है, तभी पीछे से किसी ने मेरे कंधे पर हाथ मारा। शिप्रा! मैं पलटी और खुशी के मारे मुंह, मेरे मुंह से चीख निकल पड़ी, अरे संजना तू! फिर तो यहाँ कैसे, कब, कहाँ कहाँ, सब सिलसिला शुरू हो गया था। बातें तभी रुकी जब मेरे ड्राइवर ने आकर मुझे बताया कि घर जल्दी चलना है, उसे साहब ने जल्दी बुलाया है, हेड ऑफिस जाना है उन्हें। मन अभी भरा ही नहीं था, बातें खत्म हुई ही नहीं थी। संजना बोली, चल मेरे साथ चल, मैं अभी मिनी के घर ही जा रही हूँ, तू भी आ जा, तुझे देखकर वो काफ़ी खुश हो जाएगी। मिनी का नाम सुनते ही मैं और अधिक उत्तेजित हो उठी। सोचा बच्चों के आने में तो भी समय है, तीनों आपस में मिल भी लेंगी और इसी बहाने मैं मिनी का घर भी देख लूँगी। ड्राइवर को बाजार से ही विदा कर मैं संजना के साथ उसकी कार में मिनी के घर चल दी। मैं संजना मिनी कॉलेज में सहेलियां थीं। उस समय एक दूसरे की हर बात की राजदार भी थी। यही हाल था कि कोई भी बात जब तक हम तीनों एक दूसरे को बता नहीं लेती थी तब तक चैन ही नहीं आता था। बाद में हम सब अपनी अपनी गृहस्थी में व्यस्त हो गईं। मोबाइल फ़ोन का ज़माना तो था नहीं और आपस में इसलिए आपस में हम सबका संपर्क टूट सा गया था।
रास्ते में संजना से घर परिवार की बातें होती रही। संजना की बेटी की शादी हो चुकी थी और बेटा बहू बाहर सेटल्ड हो चुके थे। बस अब सारे दिन की मस्ती है। कभी किसी के घर चली जाती थी तो कभी कहीं घूम आती थी। मैंने अम्मा जी की तबीयत की वजह से अपने स्कूल से लगी लगाई नौकरी को छोड़ दिया था। ये सुनकर वो कहने लगी कि अरे सास की वजह से कहीं कोई नौकरी छोड़ता है? तुम्हें इतना ही था तो फुल टाइम मेड लगवा देती। एक बार मैंने सोचा कि मैं उसे बताऊँ कि मेरी सास मेरे लिए क्या है। मैं उन्हें किसी ऐसे बाहरी व्यक्ति की ज़िम्मेदारी पर तो नहीं छोड़ सकती हूँ, पर फिर लगा जितने हल्के अंदाज में यह बात कर रही है, परिस्थितियों को गंभीरता से शायद ये ना समझ सके। मैं चुप हो गई। दरवाज़ा मिनी दरवाज़ा मिनी ने ही खोला था। संजना आगे खड़ी थी। मैं चुप ही रही। दरवाज़ा मिनी ने खोला तो वो संजना को देखकर उसे काफ़ी खुशी तो नहीं हुई, पर जब उसने मुझे देखा तो उसकी बाहें खुशी से खिल उठी। ड्राइंग रूम में आराम से सोफे पर पसरते हुए संजना ने पानी की गुहार मचाई। सोफे पर बैठते समय उसमें से चर्र की हल्की सी आवाज़ आई, अरे यार, ये सोफा भी क्या मिनी, तू भी अभी तक जो है यही पुराना सोफा चला रही है, नया क्यों नहीं ले लेती? मिनी ने सकुचाते हुए मुझे देखकर कहा, हाँ वो बनवाना है, बस रह ही जाता है। एक प्यारी सी लड़की ट्रे में पानी लेकर आई। शिष्टता से उसने हमें नमस्ते किया। संजना ने उससे मेरा परिचय करवाया। ये मिनी की बड़ी बेटी है। मम्मी की बचपन की सहेली जान उसे खुशी, उसने खुशी ज़ाहिर की और अंदर वापस जाने के लिए मुड़ी ही थी कि संजना ने उसे आवाज़ देकर रोक लिया। स्वीटी सुन। जी आंटी। स्वीटी ने पीछे मुड़कर प्रश्नवाचक दृष्टि से हमें देखा। अरे भाई, तू कोई अच्छा सा लड़का पसंद कर शादी क्यों नहीं कर लेती है? अपनी माँ को कितना परेशान करके रखा हुआ है इतने समय से, वो भी फ्री हो जाए हम लोग जैसा। कहने की ज़रूरत नहीं थी कि प्रत्युत्तर में स्वीटी की आंखों में आते जाते और बदलते भाव के शब्दों को शब्दों के संबल के लिए बिना ही उसके कुछ कहे मुझे सब कुछ दिख गया। बदलते भाव के संबल से मैं उसकी आंखों में देख सकती थी कि वो जो कुछ नहीं कहना चाहती है उसने उसकी आंखें सब कुछ कह डाली। अगर संजना उस भाषा को पढ़ने का बूता रखती तो शायद जीवन में फिर कभी किसी से इस तरह दिल दुखाने वाली कोई बात ना कर पाती, पर वो तो बस यूं ही एक बेमतलब जुमला उछाल अपने बैग से चश्मा ढूंढने लगी थी। कुछ पलों के अंतराल के बाद जब शायद स्वीटी इस प्रश्न के लिए उपयुक्त सब ढूंढ कुछ बोलने के लिए मुँह खोलने ही वाली थी कि तभी रसोई से चाय की ट्रे लेकर आती हुई मिनी ने बेटी को उस अप्रिय स्थिति से उबार लिया। लो भाई, सब लोग चाय पियो गर्मा गर्म और ये ले सिपरा, मठरी टेस्ट कर। मैंने कल ही बनाई है। स्वीटी देख तो कहीं मैंने गैस तो खुली नहीं छोड़, मैं कहीं गैस तो नहीं खुली छोड़ आई। पता नहीं आजकल मुझे क्या होता जा रहा है, कुछ ना कुछ भूल ही जाती हूँ। इस तरह हम लोगों में ढेर सारी बातें होती रहीं और फिर मैं अपने घर चली आई। घर के कामों को निपटाया। इसी तरह वक्त बीत रहा था। एक दिन दोपहर में रसोई समेट कर जरा मैं कमर सीधी करने के लिए लेटी ही थी कि मेरी भांजी मुग्धा का फ़ोन आया। उत्तेजित लग रही थी। मौसी आज दीदी आई थी, अभी गई हैं खाना खाकर। हाँ तो अच्छी बात है ना, मैंने कहा। समझ गई कि हमेशा की तरह उसकी ननद करुणा अपनी किसी टिप्पणी से आज फिर मुग्धा को भड़का कर गई है। अरे मौसी, अब तो मैं बस करण को बोलने वाली हूँ, अपने हॉस्टल में रहने का इंतज़ाम खुद कर ले, बहुत हो गया, कोई प्राइवेसी नहीं है मेरी। हुआ क्या है? मैंने कहा। मुग्धा बोली, दीदी कह रही थी पता नहीं कैसे मैं घर में सलवार कुर्ता पहन लेती हूँ। जीजा जी तो कभी बर्दाश्त ही ना करें, उनकी पत्नी उनके सामने ये सब पहन कर आए। वो तो घर में भी जीजा जी की, की पसंद से शर्ट और वेस्टर्न ड्रेसेस पहनती रहती हैं और आप लोग मुझे घर में कुछ भी ढंग से का पहनने ही नहीं देते हो। अब बात मुझे बात का सार मुझे समझ में आ गया। उसकी ननद की बुद्धि का लोहा मान मैंने माथे पर हाथ मार लिया। मुग्धा स्वभाव से थोड़ी चंचल है, शायद घर में सबसे छोटी होने के कारण अभी उतनी गंभीरता नहीं आ गई आ पाई है उसमें। उसमें किस, किसी की बात को दिल से वो लगा बैठती है। वैसे ही बहुत संस्कारी और जिम्मेदार है। एक ही शहर में पोस्टिंग होने के कारण उसने अपने देवर को, जो उसी शहर में रहकर इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था, अपने साथ रहने को बुला लिया था। हम सभी ने उसके इस निर्णय का बहुत बहुत स्वागत किया। विशेषकर उसकी सास तो बहुत खुश हुई थी। अब छोटे बेटे को भी घर का खाना, प्यार और खाना पानी सब कुछ नसीब होगा, उसे उसकी देखभाल भी हो जाएगी। अब तो घर में ये तीनों मुग्धा, उसका पति अमन और देवर करण रहते थे। मुग्धा जिम्मेदार लड़की है, अपने देवर के खाने पीने रहने की हर तरह से ध्यान रखती है। हालाँकि इन सब के चलते उसका काम भी काफ़ी बढ़ जाता है, पर वो खुशी खुशी अपने इस दायित्व को निभाती रहती है। पर जाहिर सी बात है, इस वजह से उसका और अमन की प्राइवेसी में थोड़ी तो कमी आ ही गई है। साथ ही युवा देवर के घर में होने की वजह से हम लोगों ने उसे समझाया था कि घर में शालीन कपड़े पर ही पहनना, बहुत शर्ट ड्रेसेस, बहुत शॉर्ट ड्रेसेस मत पहनना। इस वजह से वह कभी कभी अपनी उन सहेलियों या पड़ोसियों की तुलना होने पर जो ससुराल या संयुक्त परिवार की बंदिशों से दूर एकल परिवार में खुला मौज मस्ती करने वाला स्वतंत्र जीवन जी रही हैं, उनसे वो थोड़ा सा दुखी भी हो जाती है। इसलिए हम सब उसे इसके अच्छे काम के लिए मोटिवेट करते रहते हैं और उसकी तारीफ़ करते रहते हैं। पर असली समस्या तो तब आती है जब उसकी ही ननद, उसके पति ने अब इस शहर में नई नई नौकरी शुरू की। वो यहीं पर रहने के लिए आ गई। अब वो अपने भाई भाभी से मिलने आती ही रहती है। वैसे मुग्धा और उसकी ननद करुणा दोनों अच्छी सहेलियाँ हैं और हम उम्र हैं, पर अभी करुणा अपनी नई नई मिली स्वतंत्रता के साम्राज्य के मद से उबर नहीं पा रही है। वो जब तब आकर भाभी को कुछ ना कुछ अपना ऐसा किस्सा बता देती है जिससे मुग्धा को अपनी सब सारी जिम्मेदारियाँ, जितनी भी जिम्मेदारियाँ हैं, सब बंधन प्रतीत होने लगती हैं। आज करुणा ने आकर बोल दिया, क्या मुग्धा, तुम भी सलवार सूट और चुन्नी से घर में रह, कैसे रह लेती हो? अब रेल तो मुझे कभी भी अलाउ ही नहीं करते कि ऐसे घर, कपड़े मैं घर पर पहनूं। उन्हें तो मैं हर समय शॉर्ट, वेस्टर्न ड्रेसेस और टिप टॉप ही रहना चाहिए। ना बाबा ना, मैं तो ऐसे बिल्कुल नहीं रह सकती। करुणा के इस एक बेमतलब के फिजूल जुमले ने मुग्धा को स्वयं के दयनीय स्थिति के आईने के सामने खड़ा कर दिया था। लफ्जों का यह जहरीला बम गिराकर करुणा मुग्धा को फिक्र में छोड़कर चलती बनी। मुग्धा को लगने लगा कि उसकी और अमन की प्राइवेसी में करण रोड़ा बना हुआ है। करण के अपने घर में साथ रखने से अपना निर्णय उसे अब गलत लगने लगा है। यदि करुणा ने जरा भी समझदारी से काम किया होता तो ये अनजाने में अपनी भाभी को इस तरह से दुखी करने को ना सोच पाती, बल्कि अपनी बातों से मुग्धा को, मुग्धा के मनोबल को बढ़ाती। वो अपने ससुराल और अपनी जिम्मेदारियों के प्रति कितनी समर्पित है, जिससे अंततः करुणा को ही मायके का भला होता। पर अपने फिजूल के इस जुमले से करुणा अपने ही भाई को आहित करने चली आई थी। कुछ दिन के बाद मिनी का मेरे घर आना हुआ। हम दोनों काफ़ी देर तक पुरानी स्मृतियों को के गलीचों पर चहलकदमी करते रहे। कॉलेज की भी खूब यादें ताज़ा हुई। मेरा ध्यान गया कि संजना का जिक्र आते ही मिनी का चेहरा कुछ उतर सा जाता था। थोड़ी देर बाद मिनी ने कहा, सिप्रा स्वीटी के लिए कोई अच्छा सा लड़का हो तो बताओ। मैंने पूछा, वो तैयार है क्या शादी के लिए? मिनी का चेहरा उतर सा गया। बोली, हम लोग तो कब से ढूंढ रहे हैं, बस जैसे ही सही लड़का मिलेगा तुरंत कर देंगे शादी। उल्टे सीधे प्रपोजल्स तो आते रहते, अब तो मना करना पड़ता है। जानते पूछते कैसे लड़की को कुएं में ढकेल दें। ये तो मैंने खुद ही देखा था, एक अच्छे पद पर कामकाजी होने के साथ साथ लड़की हर प्रकार से सुशील, संस्कारी और सुंदर भी थी। कह सकते हैं कि ढूंढने में उसकी कोई कमी निकालना मुश्किल ही था।
उसका अभी तक विवाह न होने का अर्थ सिर्फ़ यही था कि ईश्वर की ओर से अभी शायद समय निर्धारित ही ना हुआ हो। अरे मुझे लगा था अभी स्वीटी तैयार ही नहीं है शादी के लिए, मैंने कहा। हाँ उस दिन मैं समझ गई थी कि संजना की बात सुनकर तुझे कुछ ऐसा लगा होगा। ये संजना तो कभी भी कुछ भी बोल देती है। अंशुल से नौकरी को पूछती है तो कभी स्वीटी से शादी को। अब क्या बताऊँ तुझे, खुद तो फ्री है पर आए दिन हमारे घर आकर कुछ भी उल्टा सीधा बोलकर कमेंट करके चली जाती है। इस, इसकी इसी आदत के कारण बच्चे तो उससे चिढ़ने से लगे हैं। मैंने नोटिस किया कि अवचेतना मन से मैं उस दिन सोच समझकर, जिस दिन संजना मेरे घर आएगी, अभी से ही घबराने लगी। उसकी इस आदत के चलते मैं अपने सुखी संसार की खुशियों को दांव पर तो नहीं लगाना चाहती। शायद मैं कोई ना कोई बहाना बनाकर उस दिन को यथासंभव टालने का प्रयत्न करूँ। सोच रही थी, प्रॉब्लम की शुरुआत हुई कहाँ से? हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत से सवाल बहुत से मासूम लगते हैं। हम सामने वाले से अपनापन दिखाते हुए बिना किसी खास उद्देश्य के फिजूल के सवाल पूछ तो बैठते हैं, पर यह नहीं समझ पाते कि यह हमारे नादानी में पूछे गए बेमतलब के सवाल सुनने वालों के दिलों में कुंठा और बेबसी के बीज तो नहीं बो रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम में प्रत्यक्ष दिख, जो हमें प्रत्यक्ष दिख रहा है उससे परे कुछ और हो जो हमारे सामने अप्रकट हो। हमारी बाड़ी से निकले हुए शब्द दूसरे पर कितना गहरा असर डाल देते हैं, यह हम कई बार खुद से भी नहीं जान पाते। जाने किसकी क्या मजबूरी है, क्या झूठ बोल नहीं सकता और सच उसे कह, वो कहना ना चाहता हो। यदि आप इस योग्य हैं कि सामने वाले की समस्या को दूर कर सकते हैं या वास्तव में सहायता करना चाहते हैं, तब आपके सवाल बिल्कुल जायज़ हैं। परंतु यदि आप सिर्फ अपडेट चाहते हैं या आपका इरादा सिर्फ मज़े लेने का है, तो आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का बेमतलबी सवाल जिनका उत्तर देने से सामने वाला अचकचा जाए, जैसे उसकी नौकरी अभी तक क्यों नहीं लगी, शादी कब होगी, अभी तक बच्चा क्यों नहीं हुआ, बेटा बहू तुम्हारे साथ क्यों नहीं रहते, अरे अब तो बहू आ गई है, घर में उसके पैर क्यों नहीं टिकते, वो आपके पैर दबाती है तो क्यों नहीं दबाती है कि नहीं दबाती। इस तो कौन ना कुर्बान हो जाए इस भोलेपन पर, पर अपने पर पर तो बेहतर है जब किसी के घर जाएँ तो अंधे और बहरे बन जाएँ, गूंगे बन जाएँ, शायद किसी का संसार बच जाए। तो ये है नमिता अनुराग मैम की कहानी, जो कि काफ़ी खूबसूरत है। और मैं आप लोगों से कहना भी चाहती हूँ कि सच में अगर आप किसी के घर जाते हैं तो उसका प्यार देखिए, वो कितने अपनेपन से, अपने प्रेम से आपका सत्कार करता है, वो मायने रखता है। ना कि उसके घर में बच्चे क्यों पढ़ाई नहीं करते हैं, तुम ध्यान नहीं देती हो, या तुम्हारी बेटी नौकरी अभी तक क्यों नहीं पाई, तुम्हारी बहू को अभी तक बच्चा क्यों नहीं हुआ, तुम्हारी बहू तुम्हारे साथ क्यों नहीं रहती, ये सब कहने से अच्छा पता नहीं उनकी क्या मजबूरी है। वो अपनी बातें हो सकता है आपसे ना कह पाए, अपने घर की इज़्ज़त बचाने के लिए आप भी यही करेंगी। अपना, अपने घर की इज़्ज़त बचाने के लिए ना कि आप अपने घर के सारी बातों को सामने वाले के सामने नहीं रखेंगी, बल्कि आप उसे बचाएँगी। तो हो सकता है उस सामने वाले की भी कोई ऐसी ही प्रॉब्लम हो जो आपसे ना वो बोल पाता हो। तो आप उसके घर जाइए, उससे हंसिए, बोलिए, अपनी यादें ताज़ा कीजिए, ना कि उसके परिवार में क्या चल रहा, क्या कलह चल रही है, या कि तुम्हारी बहू तुमसे नहीं बोलती, या तुम्हारी देवरानी के साथ ऐसा, तुम अपनी देवरानी के साथ तुम्हारी नहीं बनती, ये सब चीज़ें, तुम्हारा घर गंदा है, तुम्हारे घर में सफाई नहीं है, ये सब बोलने से अच्छा आप उसे आप उस इंसान को जो है आप अपनी यादों से ताज़ा कीजिए, जिससे वो आपके आने का राह देखे, ना कि वो आपके आने का नाम सुनकर वो सोचे कि भैया ये मेरे घर ना आए तभी बेहतर है। क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो घर में आके इतने नुक्स निकालते हैं कि इंसान सोचता है कि ना आए तभी सही है, मेरा घर है और मेरी बहू है, मेरी बेटी है, मेरा बेटा है, तो किसी और को कहने का सच में कोई हक नहीं है। तो फ्रेंड्स, उनकी ये कहानी मुझे बहुत अच्छी लगी और मैंने उनसे आज्ञा लेकर ये कहानी सुनाई। आशा करती हूँ आप लोगों को भी ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी और इससे एक सूझ एक आपको जो है आपको इससे पता भी चलता है कि सच में हमें किसी के घर जाकर उसके घर के बारे में, उसके बच्चों के बारे में बेइज्जत नहीं करना चाहिए। पूछना, पूछिए, आप पूछिए कि यार बेटा तुम किस स्कूल में पढ़ रहे हो, तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है, ये सब ठीक है, लेकिन तुम्हें अभी नौकरी क्यों नहीं मिली, इतने साल से तो तुम प्रयास कर रहे हो, तुमको तो अभी तक मिल जाना चाहिए, मेरा बेटा तो ये है, मेरा, मेरी बेटी तो ये है। ये सब कहने से अच्छा है कि आप उन्हें, उनका मनोबल हाँ, आगे बढ़ाइए कि बेटा मेहनत करो, ज़रूर मिलेगा, तुम इतना मेहनत करते हो तो कैसे नौकरी नहीं मिलेगी। तो लोगों को अच्छा लगेगा कि आंटी आई थी तो मुझे इतना जो है सतावना देखी गई और मुझे ज़रूर मिलेगी, और जब उसे नौकरी मिल जाएगी तो आपकी तारीफ़ भी वो बच्चा करेगा। तो फ्रेंड्स, बस उनकी कहानी मैं आशा करती हूँ आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी, और अगर पसंद आती तो please like, comment and share कीजिएगा और उनकी कहानी को ढेर सारा प्यार दीजिएगा। तो इसी के साथ मैं फिर मिलती हूँ एक नई कहानी के साथ, एक नए जोश के साथ। तब तक ठंडी में अपने आप को बचाए रखें और नमस्कार। Thanks for watching friend.